तो दोस्तों mParivahan app यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर में जाना है और mParivahan टाइप कर देना है। जैसे ही आप टाइप करेंगे, ये देखिए आपके सामने नया नेक्स्ट जेन mParivahan app आ गया। इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। मैंने डाउनलोड ऑलरेडी कर रखा है तो मैं यहीं से ओपन कर ले रहा हूँ। तो यहाँ पर जब आप ओपन क्लिक करेंगे तो ये आप डाउनलोड करेंगे, उसके बाद आपको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करेंगे, कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको पहले साइन इन करना पड़ेगा, लेकिन अगर आप नए हैं तो साइन अप कर पहले कर लीजिए। एक नई आईडी बनाइए जिसमें अपना state, full name, mobile number और उसके बाद सिक्स डिजिट का एम पिन और ईमेल आईडी यहाँ पर आपको एंटर करना है और अपनी एक आईडी क्रिएट कर लेनी है। ध्यान रखिए, नेम वही जो आरसी और डीएल में हो बेहतर रहेगा। मोबाइल नंबर भी जो उसमें ऑलरेडी लिंक हो वही वाला आप एंटर करें तो बेहतर रहता है। उसके बाद आपको सबमिट क्लिक कर देना है। यहाँ पर ईमेल आईडी अपना लिख के सबमिट कर दीजिए। आपकी आईडी, आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, आपकी आईडी जनरेट हो जाएगी। इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा यहाँ पर। तो ये आपका आ गया इंटरफेस mParivahan app का। यहाँ से आपको देखने को मिलेगा, आप अपनी व्हीकल का जैसे ही आप वहाँ पर वर्चुअल आईडी बनाना चाहते हैं तो व्हीकल नंबर, चेसिस नंबर और इंजन नंबर, लास्ट फाइव डिजिट आपको एंटर करना है। आपकी वर्चुअल आईसी आरसी बन जाएगी। आपके मोबाइल पर ओटीपी जाएगा, उसको एंटर कर देंगे, आपकी वर्चुअल आरसी तैयार हो गई है। ये देखिए कुछ इस तरीके से आपकी वर्चुअल आरसी आपको देखने को मिलने वाली है। तो कुछ इस तरीके से आपकी वर्चुअल आरसी बन जाएगी। इसी तरीके से आपको वर्चुअल डीएल बनाना है तो उसके लिए आप डेट ऑफ बर्थ और अपना driving license number एंटर करेंगे और add my driving licence detail पे क्लिक करेंगे। मोबाइल पर जो लिंक किया है आपने उस पर ओटीपी आएगा, एंटर करेंगे, आपका वर्चुअल डीएल तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपका वर्चुअल डीएल ये देखिए तैयार होके आ गया आपके सामने। तो ये आपका वर्चुअल आरसी बन गया, वर्चुअल डीएल बन गया आपका। यहीं से आप इसको कहीं पर भी किसी पुलिसकर्मी, ट्रैफिक पुलिसकर्मी को अपना ऑनलाइन mParivahan app ओपन करके दिखा सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर अपना driving license भी किसी और का सर्च कर सकते हैं, व्हीकल नंबर डाल के उसकी डिटेल चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप सब कुछ पीयूसी नंबर, इंश्योरेंस चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर सुविधा है नेक्स्ट जेन mParivahan में कि आप अपने व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज से संबंधित कामकाज करवा सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर आपको इशू ऑफ डुप्लीकेट आरसी का ऑप्शन मिलता है, चेंज ऑफ वहाँ पर एड्रेस का ऑप्शन मिल जाता है, डुप्लीकेट आरसी का ऑप्शन मिलता है, सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। सेम वैसे ही driving license रिलेटेड सर्विसेज भी आपको यहाँ पर मिल जाती है एक्सेस करने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि driving license रिलेटेड सर्विसेज में आपको रिन्यूअल आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, यहाँ पर अपना डुप्लीकेट डीएल मंगवा सकते हैं, साथ ही साथ यहाँ पर आप वहाँ पर मोबाइल नंबर भी अपडेट कर सकते हैं। ऐसी बहुत सारी सुविधाएँ आपको यहाँ पर नेक्स्ट जेन mParivahan app में मिल जाती हैं। तो इस तरीके से आप सारे यहाँ पर आसानी से चीज़ें एक्सेस कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन यूज़र इंटरफेस है mparivahan app का, जो नया अपडेट होके आया है फ़िलहाल अभी। तो यहाँ से आप इसमें अपने चालान भी डिटेल भी चेक कर सकते हैं, जो सबसे बेहतरीन है। मुझे जो काफ़ी अच्छा लगा कि आप अपना व्हीकल नंबर या डीएल नंबर डाल के या चेसिस नंबर डाल के चालान चेक करिए, यहीं से ऑनलाइन पेमेंट भी कर दीजिए और यहाँ से आप उसकी रसीद भी डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा एक ही स्थान पर आप सारे कामकाज यहाँ से कर सकते हैं। तो ये जो नया नेक्स्ट जेन mParivahan app आया है, ये मॉडिफाइड है और यहाँ से आप अपने व्हीकल रेट सर्च कर सकते हैं, driving license की सर्च हिस्ट्री चेक कर सकते हैं और सारी चीज़ें आप ट्रैक कर सकते हैं। यहाँ आप देखिए कि आपका virtual DL, virtual RC यहाँ पर आपके सामने रहेगा, तो आप उसको एक क्लिक में किसी को भी शो कर सकते हैं और आप आरसी साथ लेकर डीएल चलने की आपको आपको ज़रूरत नहीं है। कोई भी आपको ट्रैफिक पुलिस, सिविल पुलिस आदमी परेशान नहीं कर सकता, क्योंकि ये मोटर व्हीकल एक्ट 1989 के हिसाब से ऑलरेडी ये एक्सेप्टेबल है। अगर जो भी पुलिस वाला ट्रैफिक पुलिस नहीं एक्सेप्ट करता है उसके ऊपर चालान भी और उसके ऊपर विधिक कार्रवाई की जा सकती है। तो यहाँ से आप अपनी कंप्लेंट भी फाइल कर सकते हैं। देखिए इसमें अपनी कंप्लेंट लिखिए, जो भी रिगार्डिंग में आपकी प्रॉब्लम हो उसको लिख कर आप वहाँ पर दे सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको फ्यूचर में मिलती रहेगी। मैं मिलता हूँ जल्दी आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।